दोस्तो आज के इस वीडियो में हम IRFC यानि कि Indian Railway Finance Corporation Limited को detail में अनलाइज करने वाल है तो सबसे पहले शुरूआत कर से दोस्तो रिटन से चाहाँ पे एक वीक में दोस्तो माइनस 10% यानि कि 10% का लोस रहा है वहीं एक मंत में 14.6% का रिटन दिया है तीन मंत में 42 जो कि अच्छ लगते हैं जैसे कि स्टॉक का sentiment क्या है तो neutral रहा है दोस्तो market pricing क्या है दोस्तो overvalued है और वेलुट क्या है दोस्तो यह मापको आगे बताने वाला है अब इनका SWOT अनलेसिस कर लेते हैं यान कि strength क्या है weakness क्या है opportunity और threat यह सब हम दोस्तों देख लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पर देखते है strength 6 है 3 year return of 616 यानि कि 616% का return दिया है 3 साल में जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छा return है revenue has grown at a rate of 19.12% over the past year तो पिछले साल के इस आप से देखे तो इस साल यहाँ पर 19.12% जो कि last साल का revenue आए दोस्तों net profit has grown impressively over the last year by 1.80% over the past year तो last year का दोस्तों 1.18% इनका net profit बढ़ा है net profit has grown impressively over the last quarter by 7.05% over the past quarter तो दोस्तों last quarter का इनका net profit है वो भी 7% चे बढ़ा है जो कि अच्छी बात है impressive ROE of 14.66 है impressive ROC of 5.32 हो कि अच्छी कासी बात है weakness दोस्तों क्या है तो revenue has declined by 3.96% over the past quarter तो पिछले एक वाटर में दोस्तों revenue इनकी 4% के करीब गीरी है वहीं dividend भी दोस्तों अच्छा नहीं देती इसलिए इनकी weakness है दोस्तों तो अब जब भी अगर आप इसमें इन्वेट करना चाहते हो तो इसे भी consider करना अब दोस्तों यहाँ पे इनका performance तो आप देख सकते हो 52 week low इनका 32 और 52 आए दोस्तों नो है तो कितना return दिया है आप यह भी देख सकते हो fundamental में दोस्तों large cap company financial term landing company ही इनका P.E. दोस्तों आप देख लो 35.41 यानि की 35 के करीब है वहीं पे sector का P.E. दोस्तों 16.4 है तो दो गुना है इसलिए दोस्तों यह stock हम कह सकते की वर्क क्या करते हैं तो Indian Railway Financial Corporation इजब पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज वोले ओन बाइज गवर्मेंट ऑप इंडिया तो दोस्तों एक गवर्मेंट औप इंडिया की कमनी पी एसु सेक्टर है इट डेडिकेटेड मार्केट बोरोइंग और अपधा इंडियन रेलवे प्राइमरेली एंगेज इन फाइनेंशियल फाइनेंशिंग अप रोलिंग स्टॉक एसे लाइक लोकोमोटीव कोचीज वेगन ट्रॉक अप देख सकते दोस्तों तो रेलवे को यहां पर फाइनांस कर रिलेड़ ही है प्राइज और वलुम सथ व्म देख लेथे दोतर फाष्ट का रिटन दोस्तों यहां पर देख लेट्वी extensive जोजौन करोड में इसे करोड में कंसिडर करना 2022 में 20,301 करोड फिर 2023 में 23,932 करोड और 2024 में 26,655 करोड इनकी रेवन्यू रहे दोस्तों रेवन्यू अच्छी कासी है ग्रोव आप कर सकते हैं कंपनी भी देख सकते हो नेट पॉफिट 2020 में 3,192 करोड था वहीं बढ़के 2021 में 4,416 इसमें 6,89 करोड दो 2023 में 6,337 करोड और 2024 में 6,412 करोड तो दोस्तों तीन साल में ज्यादा बड़ा नहीं पर अच्छी कासी फिर भी ग्रोव तो हो रही प्रोफिट कंपनी अच्छी कासी कर रही है शेर ओल्डिंग का पेटर्न देख लेते दोस्तों तो प्रमोडर के पास 86.36% यानि कि 90% के करीब आप मान सकते हो कि प्रमोडर के पास है जो कि अच्छी बात है या फायाए के पास 1.15% बहुत कम है डोमेस्टिक इंस्ट्यूटिशन के पास भी 1.15% जो कि बहुत ही कम है रिटल के पास 11.34% है अब दोस्तों इनका कुछ की इस रेश्यो देख लेत परशेंट आरो से ही भी आप देख लो 2019 भी इसमें 6% सा फिर 21,22 और 23 में 5% रहा आरो यह आप देख लो दोस्तों तो 2.4 2019 में सा फिर 2.7 3.4 2022 में 4.7 और 2023 में 4.9 नो रहा है दोस्तों इनकी दोस्तों कमपेरेजिन की कुछ IRFC, PFC और REC लिमिटेड है चाहां पर PE दोस्तों स 8.92 तीन मंत का रिटन तो दोस्तों रिटन में यहां पर IRFC सबसे आगे हैं दोस्तों 42% का रिटन रहा है 3-year sales growth देखें तो वहां पर भी दोस्तों 19% का है जो की सबसे आगे रहा है 3-year profit growth देखें तो वहां पर दोस्तों profit growth में थोड़ा सा कम है PFC और REC लिमिटेड दोनों 19% के करीब है 3-year ROE आप देखें तो वहां पर भी दोस्तों कम ही है 27% PFC का है REC का 20% और सबसे लाइस्ट में IRFC का है तो अगर आप भी चाहते हूं कि आपको भी स्टॉक में इन्वेस्ट करना है तो पहले डीटेल में एनलाइज करके ही इन्वेस्ट करें अगर आपको दोस्त पहले डीटेल में एनलाइज करवाना है किसी स्टॉक का तो आप हमें कॉमेट कर सकते हों उस टोक के बारे में दोस्तों डीटेल में एनलाइज करेंगे ठीक है दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में